चलो दोस्तों, शुरू करते हैं Angara Aur Khooni Darinda। बहुत अच्छी कहानी है दोस्तों, अपने टाइम की बहुत हिट कॉमिक्स थी, ध्यान से सुनना। संसार की सबसे खतरनाक और रहस्यमय घाटी अमेजन के लिए अंगारा ने यात्रा शुरू कर दी। इस बार वह समुद्री मार्ग से यात्रा कर रहा था। मार्ग में एक टापू पर अपनी शक्ति का प्रदर्शन करने के बाद अंगारा फिर आगे गया, आगे बढ़ गया। व्हेल रानी, मैं सोचता हूँ डॉक्टर कुणाल भी कितने महान व्यक्ति हैं, उन्हें हमें जानवरों से कितना लगाव है। अंगारा द्वीप में वन्य प्राणियों के युद्ध में जब अमेरिकी फौजों ने सब जानवरों को मार दिया तो उसके बाद कुछ जाबाज जानवर वहां से डॉक्टर कुणाल के पास भागने में कामयाब हो गए थे। उन्हें मैं ही तो अपने जबड़े में बिठा कर ले गई थी। फिर गैंडे की खाल, फिर लो, लोमड़ी का दिमाग, गिद्ध की आंखें, शेर का दिल, हाथी का बल और गोरिल्ले का शरीर, इन सबको मिलाकर मुझे बना डाला। आप कहना क्या चाहते हैं स्वामी? यही कि डॉक्टर कुणाल ने मुझे सर्वश्रेष्ठ प्राणी के रूप में खड़ा कर दिया है और अब मुझे संसार के सामने अपनी श्रेष्ठता सिद्ध करनी है। जानवर और इंसानों में एक ऐसा रिश्ता कायम करना मेरा उद्देश्य है कि इंसान जानवर को भी अपने समान दर्जा दे और उसे हमेशा अपना मित्र समझे। कुछ समय बाद, अब रात हो गई है स्वामी, आप आराम करें, सुबह मंजिल पर पहुंच जाएंगे। सुबह सुबह हो गई स्वामी, किनारा आ गया, यहाँ से आगे मैं आपका आपका साथ नहीं दे सकती। ठीक है, तुम इसी तट पर मेरा इंतजार करना। अंगारा तट पर उतर गया। बचाओ, एक कोई मदद के लिए चीख रहा है। बचाओ, गुमा गुमा सुमा। लड़की किसी मुसीबत में, मुझे उसकी मदद करनी चाहिए। छपाक, गुमाजू गुमाजू जुमाजू। व्हेल रानी, एक लड़की समुद्र में कूद गई है, उसे अपनी शरण में ले लो। लड़की के समुद्र में कूदने के बाद पीछा करने वाले जंगली वापस लौट गए। उनके चले जाने के बाद व्हेल रानी, लड़की को किनारे पर उतार दो। डरो नहीं, हम तुम्हारे मित्र हैं। यह समुद्री जीव और तुम में तुम मैं यह व्हेल रानी है हमारी मित्र और मैं अंगारा हूँ। अंगारा, क्या तुम वही अंगारा हो जो जानवरों का दोस्त है? हाँ, मैं वही अंगारा हूँ। तुमने मुझे क्यों बचाया? वे लोग मुझे फिर पकड़ लेंगे। कौन लोग? वही गोबिला जाति के जंगली जो मेरा पीछा कर रहे थे, उन्हीं लोगों ने मेरे डैडी की हत्या कर दी। क्यों कर दी हत्या? खूनी दरिंदे की खातिर। खूनी दरिंदा? हाँ, गोबिला जाति के रेड इंडियन खूनी दरिंदे को मेरी बलि चढ़ाना चाहते थे और यह तब तक असंभव था जब तक मेरे डैडी जीवित थे। मैं अमेरिकन युवती हूँ और मेरा नाम जूली है। मेरे डैडी इस इलाके में खान की तलाश में आए थे। हम कुल छह इंसान थे। गोबिला वालों ने हम पर हमला कर दिया। हमला करने से पहले उन्होंने मेरी मांग की। वे मुझे बलि चढ़ाने के लिए मांग रहे थे। मेरे डैडी द्वारा इनकार करने पर युद्ध हो गया। तीन दिन तक युद्ध चलता रहा।
और हमारे साथ के लोग मेरे डैडी सहित एक एक कर एक एक करके उनके निशाने पर आते चले गए। उन्होंने मुझ पर हमला नहीं किया। उसके बाद मैं भाग निकली और गोबिला वाले मेरे पीछे लग गए। उनके हाथों पड़ने से बेहतर मैंने आत्महत्या कर लेना उचित समझा, परंतु मेरी वहल रानी ने बचाकर मेरे हवाले कर दिया। क्या तुम्हें मालूम है कि गोबिला जाति के लोग कहाँ रहते हैं? हाँ, मेरे डैडी यहाँ के सब रास्तों से परिचित थे। उन्होंने कुछ रास्ते मुझे बताए थे। तो चलो सबसे पहले हम गोबिला ही चलते हैं। लेकिन वे लोग बहुत खतरनाक हैं और घात लगाकर वार करते हैं। तुम अकेले? अगर तुमने अंगारा का नाम सुना है तो फिर तुम्हें ऐसे सवाल नहीं करने चाहिए। ओ हाँ, मैं तो भूल ही गई थी कि आप महान अंगारा है, महाशक्तिमान अंगारा। दोनों गोबिला की ओर चल पड़े। मुझे खूनी दरिंदे के बारे में बताओ। खूनी दरिंदा कोई नरभक्षी जीव है, उसे अपने कबीले को बचाए रखने के लिए यह बलि चढ़ाते हैं। किंतु आश्चर्य की बात यह है कि खूनी दरिंदा केवल सुंदर लड़कियों की बलि स्वीकार करता है। या फिर इन लोगों का अंधविश्वास। इस इलाके में मेरे डैडी पहली बार आए थे और यहाँ आने के बाद ही उन्हें इन बातों का पता एक गवाले ने बताया। मेरे डैडी मुझे वापस भेजना चाहते थे, परंतु ऐसा होने से पहले हमें घेर लिया गया। अब हम गोबिला की सीमा में आ गए हैं। यहाँ वे लोग कहीं भी घात लगा सकते हैं। वो घास के नीचे लोहे के शिकंजे बिछे हैं। तभी खटाक तड़ाक, यह जानवरों को पकड़ने के लिए अब क्या होगा? हम दोनों के पांव तो इस शिकंजों में जकड़े हुए हैं। कुर्र, गोबिला वाले सायरन बजा रहे हैं, जल्दी कीजिए, नहीं तो कुछ ही पल में वे सैकड़ों की संख्या में यहाँ होंगे। लेकिन देखते देखते उनको घेर लिया गया। गोलो बोलो गोलो बोलो गुम्मा गुम्मा, खबरदार अगर लड़की को हाथ भी लगा तो गुल्ले गुल्ले डुसीम ई। दूसरे जंगली ने शिकंजों पर बंधी रस्सियाँ खींची, खिले खिले और धड़ाम। सारे जंगली एक साथ अंगारा पर टूट पड़े। कुछ ही मिनटों में कमबख्त हाथ भी बांध गए, लड़की को भी ले गए, मेरे शस्त्र भी ले गए। मैंने सोचा था बिना खून बहाए बात बन जाएगी। हैवानों के लिए हैवान बनना पड़ता है, यही दस्तूर है। संसार के हर कोने में चूहे रहते हैं, उन्हीं को बुलाना चाहिए। हे मेरे मित्रों चूहो, अपने बिलों से निकल आओ, अंगारा तुम्हें बुला रहा है। रस्सियाँ काट डालो। शाबाश, अब तुम जाओ, मैं शिकंजों के नट बोल्ट खोलता हूँ। पता नहीं इन जंगलियों ने कहाँ कहाँ इस तरह के शिकंजे बिछा रखे हों और मुझे उनके ठिकानों का भी तो पता नहीं। जटायु कम ऑन, अपने स्वामी की पुकार सुनते जटायु हाजिर हुआ। तुम कहाँ थे जटायु? बहुत दूर पहाड़ की एक चोटी से सारा दृश्य देख रहा था। स्वामी, आपने मुझे पहले ही बुला लिया होता। अरे जटायु, जब मुझे पता चला कि वे लोग मेरे माथे पर बंधी लाल पट्टी के कारण मुझे किसी रेड इंडियन जाति का समझ रहे हैं और मुझे जान से मारने का इरादा नहीं रखते, तो मैंने उन पर जानलेवा हमला नहीं किया। अब क्या आज्ञा है? वही चलो जहाँ लड़की को ले गए हैं। तुम मुझे उनकी बस्ती से बाहर ही उतार देना। जैसी आज्ञा स्वामी।
उस सामने वाली बड़ी गुफा में चले जाइए, यह बस्ती का रास्ता है गुफा के द्वार पर। कबीला, मुझे तो कोई तूफान भी नहीं रोक सकता, तुम किस खेत की मूली हो? खुश, तुम्हारे इन तीर भालों को तो मैं ऐसे ही तोड़ डाल, डालूँगा। डिसुम, पड़े रहो यहीं, फिर कभी अंगारा का रास्ता न रोकना। गबीला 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 है, ये सब गुफाओं में रहते हैं, इंसान गुफाओं में। गबीला गबीला, दुनिया के कोई ऐसी भाषा नहीं जिसे मैं न समझता हूँ। अंगारा ने उनकी भाषा में बोलना शुरू किया। ठहरो, अपने सरदार से बात कराओ, वरना मेरा खौफनाक कबीला हमला कर देगा। थोड़ी देर में सरदार आ गया। मैं सरदार उम्बालू हूँ, तुम कौन से कबीले से हो और हमारे शिकार पर क्यों नज़र लगाए है लगाए हो? उल्वो, तुम उस लड़की को शिकार बता रहे हो, मैंने उसे समुद्र से निकाला, इसलिए उसे बाजित मेरे हवाले कर दो। खूनी दरिंदा उसकी बलि मांग चुका है, क्या तुम खूनी दरिंदे के कोप का शिकार बनना चाहोगे? और अगर हमने लड़की की बलि न चढ़ाई तो दरिंदा हमारी बस्ती में तबाही मचा देगा, यह बात तुम भी जानते होगे। हमने तुम्हें जान से नहीं मारा, इसलिए कि तुम भी हमारे हमारी तरह किसी कबीले कबीले के हो, लेकिन तुमने अगर हमारे काम में रोड़ा अटका तो सजाए मौत बोल दी जाएगी। हम तुम्हारे कबीले के सरदार को भी बता देंगे कि तुमने क्या गलती की थी। तभी कुर्र, दरिंदा आ गया, सब गुफा में छिप जाओ, दरिंदा आ गया। जिया, फौरन लड़की को बाहर फेंक दो। ओ, यह तो इस पहाड़ी पहाड़ी से भी ऊंचा है, पूरी पहाड़ी तोड़कर अंदर आ गया। बचाओ चिया, बचाओ। दरिंदा जूली को लेकर जाने लगा। बचाओ सरदार, जल्दी से मेरे हथियार मुझे दे दो। हाँ, अब हमारी कोई दुश्मनी नहीं, दुश्मनी नहीं, नहीं। अंगारा अपने शस्त्र लेकर खूनी दरिंदे के पीछे भागा। एक खूनी दरिंदे, ठहर जा, मैं संसार का सर्वश्रेष्ठ प्राणी अंगारा तुझे रुकने का हुक्म देता हूँ। यह तो मेरी जुबान बोल रहा है। रुक जा, मैं सर्वशक्तिमान प्राणी अंगारा तुझे हुक्म देता हूँ। सर्वशक्तिमान, हा हा, चियाओ। हे भगवान, इसने एक ही बार में मुझे कहाँ उड़ा दिया। पता लग गया कौन शक्तिमान है। हवा में कलाबाजियां खाते अंगारा को जटायु ने पकड़ लिया। मेरे रहते भला को कोवा आपको उड़ा सकता है? कोई आपको उड़ा सकता है? जटायु, मुझे उसके सिर पर ले चलो। सिर पर क्यों? मेरे आविष्कारक ने कहा था कि संसार में ऐसा कोई जानवर नहीं है जो मेरा हुक्म न माने, फिर यह क्यों नहीं मान रहा? फिर भी तुम मुझे उसके सिर पर ले चलो। जब मैं उसके सिर पर सवार होकर उस पर हमला करूंगा तो वह अपने हाथ से मुझे पकड़ेगा। उस समय तुम जूली को उसकी पकड़ से छीन लेना। ये बात है तो अभी लीजिए। ठाक, मेरे सिर पर कौन मच्छर चुलबुला रहा है? मैं अपना हाथी वाला बल प्रयोग करता हूँ। ठाक ठाक, अब तो ऐसा लग रहा है जैसे कोई पत्थर बरसा रहा है। जैसे दरिंदे का हाथ सिर की तरफ गया, आग आग लगा दी मेरे हाथ में, पहले इसी को देखता हूँ। दरिंदे ने जूली को जख्मी हथेली पर खड़ा कर दिया और दूसरे हाथ से अंगारा को पकड़ना चाहा। उसी क्षण जटायु अपना काम कर गया। मेरा शिकार मुझे लौटा दे। जटायु समुद्र तट की ओर बढ़ो। दरिंदा जटायु के पीछे चल पड़ा। चियाओ, मेरा शिकार। अब इसे मेरी भी सुध नहीं, मुझे थोड़ा आराम कर लेना चाहिए। रास्ते में दरिंदे ने तबाही मचा दी। थोड़ी देर और उधम कर ले, फिर तेरी कुश्ती व्हेल रानी से आर पार हो गई। उसके बाद मैं तेरा दिमाग ठीक करूँगा, तुझे पूरी तरह अपनी बिरादरी का बनाकर छोड़ूँगा। जटायु दरिंदों को समुद्र तट तक ले आया। शैतान पक्षी, मैं तेरे पर काट दूँगा। व्हेल रानी कमान। जैसे व्हेल रानी सतह पर आ गई, जटायु उसके सिर पर जा बैठा। समुद्र के बीच में चट्टान पर बैठ गया। एक बार मेरे हाथ लग जा, मैं तुझे कच्चा चबा डालूँगा। दरिंदा पानी में उतर गया। वह जैसे व्हेल रानी के नज़दीक पहुँचा, हमला। जटायु, अब लड़की को तट पर ले चलो। है यह क्या? अंगारा दरिंदे के सिर पर से पानी में कूद गया। व्हेल रानी, तुम्हारी चोट का है, पानी से निकलने न पाए। दरिंदे ने व्हेल रानी पर प्रहार किया, लेकिन व्हेल रानी पर कुछ असर नहीं हुआ। शाबाश व्हेल रानी। व्हेल रानी, अब इसे पानी की अथाह गहराई में ले जाओ। व्हेल रानी दरिंदे को समुद्र की गहराई में ले जाने लगी। चियाओ। दूसरी ओर एक गार की गुफा में, सोलह मोला छू छू दरिंदे, मैंने तुझे बनाया है, मैं जादूगर कीमा तेरा आका हूँ, तेरी चित्कार मेरे कानों में पड़ रही है। आजा आजा, छू छू। है यह क्या हो गया? पानी में व्हेल से क्यों लड़ लड़ पड़ा तू नालायक? दरिंदे, तू समुद्र क्यों पहुँच गया? अब तुझे कैसे बचाऊं? मेरा जादू समुद्रों को पार नहीं कर सका। दरिंदे, किसी तरह किनारे पर आ जा। उधर समुद्र में तट पर जाने की आखिरी जंग लड़ता हूँ। बेकार है दरिंदे, अब तू कहीं नहीं जा पाएगा। व्हेल रानी गहरे गहरे गोते लगाकर इसे बेहोश कर दो। गड़ा आर पार की जंग में जीत व्हेल की हुई। व्हेल रानी, अब इसे तट पर ले चलो, यह बेहोश हो चुका है। व्हेल उसे तट पर ले आई। इसे तट पर क्यों ले आए स्वामी? इसके दिमाग की सर्जरी करूँगा महामहिम। डॉक्टर कुणाल ने मुझे जो ज्ञान दिया उसका उपयोग तो करना ही चाहिए। इसके अंदर दो विचारधाराएं हैं, एक तो इंसानी दिमाग है और दूसरा जानवर का। अगर इसके इंसानी दिमाग की सोच समाप्त हो जाए तो यह मेरे हुक्म का पालन करने लगेगा। फिर हम तुम्हें अंगारा द्वीप, फिर हम इसे अंगारा द्वीप ले चलेंगे दोस्त। उधर जादूगर कीमा को पता चल गया, दरिंदा तट पर आ गया। अब मुझे उसकी मदद के लिए वहां पहुंचना होगा ताकि अपना जादू चला सकूं। वो यह क्या गड़बड़ हो रही है रही है कुछ करना होगा। छूम छूम झूम है यह कोहरा, कुछ नजर नहीं आ रहा। समाप्त दोस्तों, इतनी थी इसका अगला भाग भी जरूर पढ़ेंगे, अंगारा और कोहरे का प्रेत। इसे ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना दोस्तों।